उत्राखंड के हरिदवार जिले में एक बड़ा हाथसा हो गया जी हां बता दें कि यात्रियों से भरी हुई उत्राखंड रोडवेज की बसे कसि पूर से हरिदवार की और जा रही थी इसी बीच हरिद्वार के चिनियापूर बॉर्डर के पास कोटा वाली नदी के तेज बहाव में बस फस गई देखते ही देखते यात्रियों में मौके पर चीक पुकार मज गई बस धीरे धीरे नदी की तरफ लुड़कने लगी बताते चलें कि उस वक्त बस में करीब 22 यात्री सवार थे वहीं सूचना मिलते ही स्यामपूर पुलिस टीम मौके पर पहुँची और एक घंटे की कड़ी मसकत के बाद सवारियों को सकुसल बहा निकाला इसके बाद सवारियों को दूसरे वहनों से गंतव विक्की और रवाना किया गया और क्रेन की मदद से बस को भी बहार निकाला गया आपको बता दें कि इस घटना के बाद यात्री और चालक परिचालक पुलिस टीम का धन्यवाद अधा करते नहीं ठके बने रहे पहाड से मैदान की हर खबर के लिए देभूमी दर्शन के साथ